आपके लिए एक बहुत ही जबरदस्त सीरीज लेकर आए हैं। ये foundational course है और ये ना कि केवल foundational course है, इस foundational course में आपको free of cost NCERTs class six to class tenth पढ़ाई जाएगी और इस कोर्स का नाम है आरंभ कोर्स। तो बहुत ही अच्छे ढंग से ब्यूटीफुली क्राफ्टेड कोर्स है और इस कोर्स के माध्यम से हमने एक आपका फाउंडेशन तैयार करना है, क्योंकि जब हमारा एचएएस का बैच बनता है, HPAS का बैच बनता है, तो एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमने देखी कि भाई बच्चा कॉमर्स बैकग्राउंड का है या बच्चा science बैकग्राउंड का, मेडिकल बैकग्राउंड का है, ग्रेजुएशन हो गई जी, पोस्ट ग्रेजुएशन हो गई, उसे ना डर लगने लग जाता है। जैसे history से डर लगता है कि यार राजाओं के नाम कौन याद करेगा, डेट्स कौन याद करेगा, geography में कौन माउंटेन पीक याद करेगा। हाँ, economy पूरी भूली होती है, पॉलिटी में क्या चलता है, राज्यसभा में कितनी सीट है, लोकसभा में क्या सीट है, कई बार तो ये भी नहीं पता होता है कि एमएलए क्या है, एक एमपी में क्या डिफरेंस होता है, लेजिस्लेटिव असेंबली क्या होती है, पार्लियामेंट क्या होता है। तो इन सब भी, और उसको लगता है यार तैयारी करने बैठ गया और सीधा मेरे को भारी भारी किताबें समझा दी, बड़ी बड़ी कॉन्सेप्ट बता दिए। तो उस हिचक को दूर करने के लिए हम एक कोर्स लेकर आए हैं, दो हफ्तों का ये foundational course है। कोर्स का नाम है आरंभ। इन दो हफ्तों के बाद फिर अगर जिसने हमारे एचएस कोर्स में एडमिशन लेनी है, हमने make sure they ही और she should make sure कि वो पहले पूरा फाउंडेशन कोर्स देखे फिर जाके एडमिशन ले। अगर नहीं भी लेनी है, किसी भी एकेडमी में पढ़ना है, जहां मर्जी जाके पढ़ना है, लेकिन इस foundational course से आपको एक नए पर्सपेक्टिव बन जाएंगे सब्जेक्ट्स के प्रति। क्योंकि आप देखो एनसीईआरटी ही क्यों पढ़ा रहे, क्यों नहीं रेफरेंस किताबें पढ़ा रहे, क्योंकि एनसीईआरटी की कुछ ब्यूटी है। जैसे मैं कुछ एक्सप्लेन करूंगा कि क्या ब्यूटी है, एनसीईआरटी पढ़ने से आपकी कैसे अच्छे फंडामेंटल्स तैयार होते हैं, उनके ऊपर बड़ी इमारत हम लोग खड़ी कर देंगे। ऑलराइट, तो इस तरीके से हम एनसीईआरटी डिलीवर करेंगे। एनसीईआरटी आपके देखो छठी क्लास में बच्चे की आयु होती है ग्यारह साल, हाँ, और जब दसवीं करता है सोलह साल, तो ग्यारह से सोलह साल की लिखी हुई किताबें मैं बाईस पच्चीस साल को के लोगों को क्यों पढ़ा रहा हूं, क्योंकि ये किताबें इतनी जबरदस्त ढंग से लिखी गई हैं कि अब जब हम इनको अप्रोच करेंगे तो हमारा ऑब्जेक्टिव डिफरेंट होगा, हमारा पर्सपेक्टिव डिफरेंट होगा, हमारा आउटलुक डिफरेंट होगा। तो डिफरेंट आउटलुक से हम लोग पढ़ा रहे हैं। डिफरेंट आउटलुक कैसे? जैसे मैं geography आपको पढ़ाऊंगा इस कोर्स के अंदर, तो मैं बताऊंगा कि भाई जो है geography में जैसे मैंने बोला कि फैक्ट से हम लोग डरते हैं, history विशाल सर पढ़ाएंगे, आपको लगेगा फैक्ट से डर लगता है, राजाओं के नाम, तो सर कहेंगे राजा इंपॉर्टेंट ही नहीं है। हमें इंपॉर्टेंट क्या है कि भाई इंडिया का फ्रीडम स्ट्रगल चल रहा है और उसमें यूरोप का क्या कंट्रीब्यूशन है। आज तक हमने नहीं पता था कि इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल में आइडिया ऑफ इक्वालिटी और आइडिया ऑफ फ्रीडम क्या कर रहे थे, सोवियत यूनियन के रिवोल्ट से भगत सिंह कैसे इंस्पायर हो रहे हैं, या नेहरू के ऊपर सोशलिस्ट आइडियाज का इंप्रेशन इतना हाई क्यों है, क्यों सुभाष चंद्र बोस के ऊपर इतना हाई इंप्रेशन है। तो ये जो ऑब्जेक्टिव है डिफरेंट, एक एनालिटिकल लर्निंग है ना, ये हम आपको समझाएंगे एनसीईआरटी के द्वारा। मैं आपको geography में बताऊंगा कि how evolution geographical features has helped in the evolution of Indian culture.
कि कैसे नदियों ने इंडिया के एवोल्यूशन में, इंडियन कल्चर के एवोल्यूशन में तैयार हेल्प करी है और क्यों इंडिया के सारे बड़े रिलीजन, चाहे वो सिखिज्म हो, बुद्धिज्म हो, जैनिज्म हो, हिंदुज्म हो, ये ग्रेट प्लेन्स ऑफ इंडिया में पैदा हुआ। क्यों हिमाचल के अंदर जो है देवी देवताओं का कल्चर है, क्यों हिमाचल के हायर ऑल्टीट्यूड में बुद्धिज्म है, उससे नीचे देवी का, देवता कल्चर है, उसके नीचे देवी कल्चर है। तो ये जो सारे ज्योग्राफिकल अंडरस्टैंडिंग है कि how geography is deriving the culture या डिराइविंग द कल्चर। तो ये ये एनालिटिकल फॉर्म ऑफ लर्निंग है, क्योंकि आपको समझना पड़ेगा टू बी अ ब्यूरोक्रेट आपको सब्जेक्ट नॉलेज नहीं चाहिए, आपको अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सब्जेक्ट चाहिए। आपके फील्ड के ऊपर geography का क्या इंपैक्ट है, economy का क्या इंपैक्ट है, history का क्या इंपैक्ट है, पॉलिटिकल सिस्टम का क्या इंपैक्ट है, science का क्या इंपैक्ट है, कि ये सारे सब्जेक्ट क्यों पढ़ाए जा रहे हैं, क्योंकि कोई ना कोई फील्ड के ऊपर इनका एप्लीकेशन होगा तभी तो पढ़ाए जा रहे हैं ना। आपको क्यों नहीं फिजिक्स और बायो के पेपर लिया जा रहा, हम्म, क्यों नहीं हायर economy और एनालिटिकल economy का पेपर हो रहा है, मैथमेटिकल economy नहीं पढ़ाया जा रहा, आपको इंडियन economy की अंडरस्टैंडिंग बताई जा रही है। तो मींस these, these disciplines और these subjects are helpful for your field job, इसलिए पढ़ाए जा रहे हैं। तो हम जब आपको एनसीईआरटीज पढ़ाएंगे तो एनसीईआरटी में हमारा जो मेन उद्देश्य होगा वो फैक्ट्स ट्रांसफर करना नहीं है, हमारा है अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना। लिख लो इस बात को, अंडरस्टैंडिंग और आउटलुक का पेपर है ये, पेपर रट्टे का पेपर नहीं है। तो इस तरीके से एनसीईआरटी पढ़ाई जाएगी। क्विकली मैं बता देता हूं इस प्लान को कैसे एग्जीक्यूट किया जाएगा। मैंने पहले ही बताया दो हफ्ते का प्लान है, अच्छे से आपने एनसीईआरटी के फाउंडेशन कोर्स को देखना है और उसके बाद जाके एडमिशन लेनी है हमारे बैचेस में। आपको सारे लिंक्स, चाहे हमारी ऐप से इस कोर्स को देखा जाता है, ऐप है CivilStap Himachal, डाउनलोड करो और इस ऐप के द्वारा हमारे स्टोर में बहुत सारे फ्री इनिशिएटिव है। It is one of the free initiative. बाकी के सारे फ्री इनिशिएटिव उन बच्चों के लिए जिनकी तैयारी हो चुकी है, जैसे आंसर कैसे लिखें, एसे कैसे लिखें, अलग-अलग फॉर्मेट, तो वो अलग है। ये है उन लिए जिन्होंने तैयारी शुरू करनी है, आज पहला दिन है, दे आर लाइक freshers, उनके लिए ये कोर्स है। ऑलराइट, तो अब इसमें देखो कि सबसे पहले हम कहते हैं जी एनसीईआरटीज क्यों पढ़नी है, why we should read NCERTs. तो मैं बोलता हूं कि भाई एनसीईआरटी पढ़ने के पीछे there is a subtle objective कि एनसीईआरटी ऑथेंटिक लोगों ने लिखी है। एनसीईआरटी के लिए मैं आपको नहीं बोल रहा कि पॉलिटी पढ़नी तो लक्ष्मीकांत पढ़ लो, स्पेक्ट्रम पढ़ लो, मैं कह रहा हूं एनसीईआरटी ना एक एक एनसीईआरटी दस दस लोगों ने लिखी है, they are best of, they are the best of the minds, और उन लोगों ने एनसीईआरटी लिखी है, तो उस इसलिए एनसीईआरटी पढ़नी बहुत इंपॉर्टेंट है कि उन्होंने एक चैप्टर एक व्यक्ति ने लिखा है, एक चैप्टर तीन व्यक्तियों ने लिखा हुआ है, तो कितना बेस्ट ऑफ द माइंड उन्होंने अपनी सारी एप्लीकेशन डाल दी हुई इस तीन चैप्टर में। तो इसलिए एनसीईआरटी बहुत सही है। इसलिए एनसीईआरटी सही है कि ऑथेंटिक के साथ साथ इजीली अवेलेबल है, नेट से डाउनलोड कर लो, प्रिंट आउट ले लो, आप, आपके घर के पास कोई शॉप होगी वहां से ले लो। तो these are very very authentic books. Moreover they Promote new form of learning. What do we mean by new form of learning? जब आप एनसीईआरटी खोलोगे, उसके इंट्रोडक्शन को पढ़ोगे, तो इंट्रोडक्शन में एक तो ये देखो, इतने सारे लोगों ने मिलकर एक छठी क्लास के एनसीईआरटी लिखी है, तो इसका मतलब भाई कुछ तो दम होगा। छठी क्लास के एनसीईआरटी में एक बच्चे की उम्र कितनी होती है, ग्यारह साल, फिर भी उसको इतने इतने लोगों ने क्यों लिखा है, इसका मतलब कुछ तो उसके अंदर होगा। Information has been shared in multiple layers कि आपको आज एनसीईआरटी पढ़ लो आप हमारे लेक्चर से पहले, एनसीईआरटी मेरा लेक्चर सुन के या बाकी विशाल सर का लेक्चर सुन के, आकृति मैम का, डीपी सर का लेक्चर सुन के पढ़ो, आपकी अंडरस्टैंडिंग चेंज हो जाएगी। आप बोलोगे यार इतना कुछ था पहली बारी में तो नहीं दिखा था, और एक महीने के बाद जब पूरा कोर्स देख लो, दो हफ्तों के बाद, फिर पंद्रह दिन बाद एनसीईआरटी पढ़ो, फिर आपको लगेगा अरे पंद्रह दिन पहले तो कुछ पढ़ा ही नहीं था, अब पढ़िए असली। इतनी लेयर्स में इंफॉर्मेशन है कि आपकी मैच्योरिटी पे ये डिपेंड करेगा आप एनसीईआरटी से कितना कुछ निकाल लेते हो, आपकी मैच्योरिटी पे डिपेंड करेगा, और आप टाइम के साथ मैच्योर होगे। ऑलराइट, तो अब न्यू फॉर्म ऑफ लर्निंग क्यों? क्योंकि एनसीईआरटी में ना बड़े सारे कार्टून्स बने हुए हैं, वो कार्टून्स एक दूसरे से सवाल पूछ रहे हैं, वो कार्टून्स आपके एनालिटिकल फॉर्म ऑफ लर्निंग को प्रमोट कर रहे हैं, जो कमीशन आपको मेंस में चाहता है। आप क्वेश्चंस देखो बड़े पेचीदा हैं, बहुत न्यू फॉर्म ऑफ क्वेश्चंस है। अब ऐसा तो होगा नहीं, ये कोई बोर्ड का एग्जाम नहीं है कि मैंने बोला जी ये मेरी कुंजी है, CivilStap Himachal की गाइड है, इसी में से पेपर आएगा। हम आपके माइंड को ट्रिगर करेंगे, आपके एनालिटिकल अप्रोच को ट्रिगर करेंगे कि एक बार आपका एनालिटिकल ब्रेन सेट हो गया तो आप किसी भी प्रकार के क्वेश्चन को डील कर जाओगे। तो मींस आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पे काम करेंगे ताकि क्वेश्चन कुछ भी नई रूपरेखा का हो सकता है, लेकिन अगर आपके कॉन्सेप्ट सेट हैं आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। तो इस तरीके से एनसीईआरटी डिलीवर होगी। देखो एक एग्जांपल लेते हैं। देखो इस एग्जांपल में दो फिगर्स हैं, बहुत हिस्टोरिक फिगर्स हैं। तो देखो एक है नेहरू जी, एक है अंबेडकर जी। अंबेडकर जी कॉन्स्टिट्यूशन हिंदुस्तान का बनाया है, उन्होंने ड्राफ्ट किया है, कई सारे लोगों ने मिलकर उसमें कंट्रीब्यूट किया है। अंबेडकर बैठे हुए स्नेल के ऊपर और स्नेल पे लिखा है कॉन्स्टिट्यूशन। मींस अंबेडकर बड़ा धीरे कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे। क्यों? क्योंकि वो इस, इस दुनिया के सबसे बड़े डेमोक्रेटिक नेशन का कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा है, सबसे डाइवर्स नेशन का कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा है, सबसे कॉम्प्लेक्स सोसाइटी का कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा है। तो वो कोई भी संविधान में गलती नहीं छोड़ना चाहते, वो धीरे बना रहे हैं ताकि बेस्ट बने, और बेस्ट बनाया। लेकिन नेहरू एक प्राइम मिनिस्टर है, उनको चाहिए देश आजाद हो गया 47 से, जो कॉन्स्टिट्यूशन 46 से बनना शुरू हुआ, 47 में देश आजाद हो गया, 49 आ गया, अभी तक क्यों नहीं बना? वो जल्दी में है कि लोगों को डिलीवर करना है, आजादी के प्रॉमिस किए हुए, तो वो जल्दबाजी कर रहे हैं। तो ये कार्टून से देखो कितना अच्छा डिपिक्ट किया हुआ, ये कार्टून से डिपिक्ट किया हुआ है कि आज भी हिंदुस्तान में जो वोट बैंक लिखा हुआ है, जो वोट है वो कास्ट के आधार पे है कि कौन कुर्मी है, कौन अहीर है, कौन लोहार है, कौन यादव है। तो ये डेमोक्रेसी की हालत दिखा रहा है। एक कार्टून दिखा रहा है कि भाई अटल बिहारी वाजपेयी गद्दी में बैठे हैं और गद्दी के जो अलग-अलग पाए हैं उसमें अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज हैं, कि मींस गठबंधन की सरकार है, कोलिशन का एरा है, 1999 का दौर है कि कहीं मायावती ने भी सपोर्ट दिया है तो कहीं किसी और ने सपोर्ट दिया है। तो ये डिपिक्ट हो रहा है। तो means new form of learning कि अपनी बात को कहने के लिए केवल शब्दों की जरूरत नहीं है, आप कार्टून के माध्यम से भी अपनी बात कह सकते हो। और यही कमीशन तो कहता है, यही तो हम कहते हैं कि फ्लो चार्ट बनाओ, डायग्राम्स बनाओ, प्रेजेंटेशन पे काम करो।
मार्क्स ज्यादा मिलेंगे, यही तो है वो प्रेजेंटेशन। तो this is how new form of learning has been introduced. New form of learning has been introduced by cartoon. ये दो कार्टून आपके अंदर एक इंक्विजिटिवनेस को, अ, प्रमोट कर रहे हैं, आपके अंदर जो है क्वेश्चन पूछने की आदत डाल रहे हैं। ये कह रहे हैं कि यार बहुत बेसिक चीजों के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। ये पूछ रहे हैं कि in your opinion does the force, uh, sorry not this one, let's discuss, uh, the question. अच्छा, ये थोड़ा सा कट गया है स्लाइड, अदरवाइज इनके देखो क्वेश्चंस जो इस टाइप से पूछे जाएँगे कि जनरली आपकी, अ, इंक्विजिटिवनेस, जिसको मैं कहता हूँ क्वेश्चन मेकिंग रैशनैलिटी को, है ना, या पावर ऑफ रीजनिंग जिसको बोल सकते हैं पावर ऑफ रीजनिंग, उसको प्रमोट किया जाता है कि आप जो चीजें अभी तक सहज मानते थे समाज के अंदर, अब आपको उनके ऊपर सवाल उठाना पड़ेगा और पूछना पड़ेगा कि ऐसे क्यों हो रहा है। ठीक है, जैसे एग्जांपल लेते हैं, जब ब्रिटिश हिंदुस्तान में आए नाइनटीन सेंचुरी में और हम देखते हैं अचानक से पूरी दुनिया को क्या हो गया, क्यों ज्योतिबा फूले जो है अनटचेबिलिटी के खिलाफ बोल रहे हैं, क्यों लोग वुमेन एजुकेशन की बात करें, क्यों राम, अ, राजा राम मोहन रॉय सती प्रथा के खिलाफ हैं, क्यों ईश्वरचंद विद्यासागर अचानक से बोलने लगे विडो रीमैरिज होनी चाहिए। क्योंकि जब ब्रिटिश आए तो वो अपने साथ इक्वालिटी और फ्रीडम के आइडिया को लाए। तो वो इक्वालिटी विमेन की बात कर रहे हैं, वो इक्वालिटी अनटचेबल्स की बात कर रहे हैं, जिन्होंने कई सारे इंडियन माइंड्स को इग्नाइट किया इन आइडिया ने, और उन्होंने अपने समाज को क्वेश्चन करना शुरू कर दिया, यार ये तो गलत हो रहा था आज तक। तो ये होती है इंक्विजिटिवनेस। तो हम जब कॉन्सेप्ट डिलीवरी करते हैं, बेस क्रिएट करते हैं, तो आपकी इस इंक्विजिटिवनेस को बढ़ावा देते हैं जो एनसीईआरटी बोलती है, लेकिन छठी क्लास में नहीं करवाया आपसे, इसलिए अब हम दोबारा आपको एनसीईआरटी पढ़ा रहे हैं बीस साल की, बाईस साल की उम्र में। तो this is the new form of learning which otherwise must have introduced during your school days. Alright, तो एनसीईआरटी इस तरीके से पढ़नी चाहिए। एनसीईआरटी में हमने बोला है चार एनसीईआरटी, पांच एनसीईआरटी होंगी, history, geography, polity, economy and science. ये पांच एनसीईआरटी हम दो हफ्ते के अंतराल में आपको पढ़ाएँगे। ऑलराइट, तो ये जो पूरा कोर्स है इसके मैंने बोला है, ये आप हमारी ऐप CivilStap Himachal से एक्सेस कर सकते हैं, लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में है। आप हमारी, अ, वेबसाइट के द्वारा Civilstap Himachal डॉट पी जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में है उससे भी एक्सेस कर सकते हैं लैपटॉप या टैबलेट के द्वारा। तो ये कोर्स बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल है। जैसा मैं बोलता हूं, इसमें, इस कोर्स में नोट्स नहीं देंगे, क्यों? क्योंकि यहां हम प्रमोट करें भैया आप एनसीईआरटी पढ़ लो, कोर्स हमारा सुन लो, एनसीईआरटी पढ़ लो, ताकि आप छठी से दसवीं की एनसीईआरटी को रीड कर लो। उसके बाद चाहे आपने एनरोलमेंट लेना है हमारे कोर्सेज में ले लो, ठीक है। नेक्स्ट बैच हमारा जो है इस कोर्स के खत्म होने के बाद बनेगा। जब जिसने एनरोलमेंट लेना है उसके लिए मस्ट है कि पहले एनसीईआरटी पढ़ा लो, क्योंकि हम अच्छे लेवल पे पढ़ाते हैं। बिकॉज हमारा सिंपल फंडा है कि अगर बच्चे में काबिलियत है तो we will yield result out of that particular candidate, but primarily आपने वो डिटर्मिनेशन और सिंसियरिटी शो करनी है, वो डेडिकेशन शो करनी है कि आप रिजल्ट देने लायक हो, ठीक है। कैजुअल एटीट्यूड बिल्कुल नहीं हमारे, हमारे साथ चलेगा, शीशपाल दियो। कैजुअल एटीट्यूड बिल्कुल हमारे साथ नहीं चलता, क्योंकि हमारे उसमें जो है बहुत डिफिकल्ट, अ, मतलब अच्छा कंटेंट रहता है, टीचर बहुत ज़्यादा ही एक्सपीरियंस है, कंटेंट हैवी होता है, आपको थोड़ा सा एफर्ट मानना पड़ेगा अगर रिजल्ट देने हैं तो। ऑलराइट जी, तो इस तरीके से सारी चीजें चलेंगी।
और इसके बाद एक बार ये कोर्स खत्म होगा, जो हमारे फिर उसके बाद लेक्चर्स होते हैं, हमारे लेक्चर्स के अंदर क्या है कि आपको लेक्चर के साथ, जैसे मैंने आपको लेक्चर डिलीवर करना है तो लेक्चर के साथ नोट्स अटैच्ड होते हैं, उस नोट्स के अंदर एमसीक्यूज होते हैं, उसके अंदर मेंस के आंसर राइटिंग के होते हैं, वो अलग प्रोविजन है। अभी एनसीईआरटी में आपने बस लेक्चर सुनना है, आपको थोड़ा बहुत होमवर्क दिया जाएगा, उस होमवर्क को करना है और जो जो एनसीईआरटी जिस लेक्चर के क्रॉसपॉन्डिंग बताई है उस एनसीईआरटी को रीड करके आना है। तो अभी दो हफ्ते यही आपका स्केड्यूल होने वाला है। उसके बाद आप सीरियसली एक बार एनसीईआरटी को पढ़ लेते हैं, फिर हम आपको नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए तैयार हैं, जिसमें हमारे क्लासरूम प्रोग्राम्स हैं। ऑलराइट जी, चलिए thanks a lot. कोई भी क्वेरी है डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर शेयर्ड है और आप CivilStap Himachal में कॉल करके पता कर सकते हैं। धन्य जी, चलिए thanks a lot.